Hello guys, welcome back to our channel. My name is sonamchauhan। तो आज के इस वीडियो का टॉपिक है पूंजीवाद यानी कि capitalism, जिसमें हम उसके मीनिंग्स के बारे में बात करें, कैरेक्टरिस्टिक एंड फॉर्म्स के बारे में बात करें, यानी कि उसके आ, क्या मतलब पूंजीवाद को कहा क्या जाता है, इसका जो बेसिक कंसेप्ट है वो क्या है, एंड इसके फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे एंड टाइप्स की बात करेंगे कि कितने भागों में इसको डिवाइड किया जाता है। तो इन सारे जो कॉन्सेप्ट हैं आज इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। बाकी डिस्क्रिप्शन में जाकर के चेकआउट ज़रूर कर लेना, सोशल मीडिया हैंडल से ज्वाइन ज़रूर कर लेना, ठीक है। इसके जो पीपीटी हैं, अगर आपको नोट्स चाहिए इस पूरे लेक्चर के तो वो आपको टेलीग्राम पर मिलेंगे, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के ज्वाइन ज़रूर कर लेना, ठीक है भाई। तो चलिए अब लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब भी हम पूंजीवाद की बात करते हैं तो सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट को जानना ज़रूरी है कि capitalism एक्चुअल में एक आइडियोलॉजी है, ठीक है। सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट आपके माइंड में होना चाहिए कि जो capitalism है वो एक आइडियोलॉजी है, और जब capitalism आइडियोलॉजी, जो लिबरल आइडियोलॉजी है, उसका एक आर्थिक आयाम बोला जाता है, यानी कि एक इकोनॉमिक बेस बोला जाता है। जो व्यक्ति की इकोनॉमिक जो उसकी फ्रीडम होती है उसका सबसे बड़ा समर्थक हम पूंजीवाद को बोलते हैं, यानी कि इंडिविजुअल जो पर्सन है, जो व्यक्ति है, उसकी अगर हम इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करती है, उसकी फ्रीडम की बात करते हैं, तो सबसे ज़्यादा वो चीज़ें आपको capitalism आइडियोलॉजी में मिलती है, लिबरल आइडियोलॉजी में मिलती है। इसी के नाते ओपन मार्केट और ओपन जो फ्री जो कंपटीशन होता है उस पर सबसे ज़्यादा फोर्स दिया जाता है, यानी कि जो खुले बाज़ार होते हैं, जो खुली प्रतियोगिता होती है कि आप जो भी प्रोडक्ट आप लॉन्च कर रहे हो आपके लिए एक फ्री मार्केट प्रोवाइड कराया जाता है, तो वो सब कहाँ पर होता है, वो capitalism में ही होता है, ठीक है। और ये सब जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये इसके अभिप्राय यानी कि इसके मीनिंग्स में ही आता है। राज्य की भूमिका लगभग इसमें नगण्य होती है, यानी कि ना के बराबर होती है, ठीक है, क्योंकि capitalism जो आइडियोलॉजी है वो सपोर्ट करता है फ्री तरीके से काम करना, ठीक है। वो अपना प्रोडक्ट लॉन्च करेगा, उसको मार्केटिंग भी चाहिए, उसको कंपटीशन भी चाहिए। देखो, अगर सब मार्केट में उतरेंगे तो डेफिनेटली जो कंपटीशन है वो तो आपको दिखाई देगा, क्योंकि सब आप का, काम करने के लिए फ्री होंगे, किसी को कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, सारे जो भी नियम कानून होते हैं वो थोड़े लिबरलाइज कर दिए जाते हैं, ठीक है। आराम से आप बैंक से लोन ले सकते हो काम करने के लिए, और आपके आपके पास एक मार्केट प्रोवाइड कराई जाती है उस काम से बने, मतलब जो भी आप करना चाहते हो उसके लिए। तो उसमें स्टेट को इंटरफेयर करने से बिल्कुल नेगलेक्ट किया गया है कि जो स्टेट है वो इंटरफेयर उसका ना के बराबर होता है, ठीक है। तो मतलब जो भी पूंजीवाद होते हैं वो बेसिक बेसिकली जो उनका कॉन्सेप्ट होता है कि यहाँ पर राज्य का इंटरफेयर होना ही नहीं चाहिए।
ठीक है। और और इसके बाद अगर हम इसके ओरिजिन, मीनिंग एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं कि भाई इसका डेवलपमेंट कैसे होता है। देखिए पूंजीवाद नॉर्मली हम देखते हैं सबसे पुराना विचार है, ये कोई आज का विचार नहीं है जिसके मूल मानव की जो प्रकृति में निहित है, ठीक है। इसका जो मूल है, इसकी जो जड़ है वो ह्यूमन के नेचर में ही जुड़ी हुई है। तो लोगों की आर्थिक आवश्यकताएं रही हैं। अब आज के टाइम की बात करें, चाहे सौ साल पुरानी बात करें या उससे भी पुरानी बात करें, जो ह्यूमन है उसकी कहीं ना कहीं इकोनॉमिक जो एम्बिशियस है वो हमेशा से ही रहा है, ठीक है। जिसको सेटिस्फाई करने के लिए उन्होंने बहुत सारे वस्तुओं का लेन देन किया और किसी ने उन्हें बनाया तो किसी ने उन्हें बेचा या किसी ने उन्हें ख़रीदा। यही तो चलता है ना सारा चीज़ें कि भाई कोई किसी चीज़ को बना रहा है, अब डिमांड आ रही है तो कोई उस चीज़ को बना रहा है, कोई उसे बेचेगा, फिर बाद में कोई उसे ख़रीदेगा। तो इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चीज़ें चल रही होती है, ठीक है। और उसका जो प्रोडक्शन है, जो उसकी मार्केटिंग है, जो उसका विनिमय है, ठीक है, उसके साधन विकसित हुए जिन पर निजी स्वामित्व रहा, यानी कि हमारा एक इंडिविजुअल, उसमें स्टेट इंटरफेयर नहीं कर रहा है, हमें किसी को टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है, किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं। हमने अपना प्रोडक्ट बनाया, हमें एक मार्केट मिली, हमने मैंने इन्वायरमेंट ऐसा क्रिएट कर दिया जाता है कि उस मार्केट में हम अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं, या फिर मैं किसी प्रोडक्ट को बना रहा हूँ, बेचने वाला कोई और है, ख़रीदने वाला कोई और है। तो ये सारा का सारा क्या खेल चलता है, ये सब capitalism में चलता है, ठीक है। और और अगर आप थोड़ा सा एनालाइज भी करके देखें तो ऐसा कोई भी युग यानी कि ऐसा कोई भी एरा या ऐसा कोई भी पीरियड नहीं रहा था जब ऐसा आर्थिक आदान प्रदान न हुआ हो। चाहे हम मोहनजोदारो से लेकर के आज की सिविलाइजेशन की बात करें, आज तक की बात करें न, करें ना, तो ख़रीदना बेचना ये सब सम, बहुत समय से चलता आ रहा है। तो ये जो विचार है capitalism का, पूंजीवाद का, ये कोई न्यू मॉडर्न विचार नहीं है, कोई न्यू मॉडर्न आइडियोलॉजी नहीं है, सबसे पुरानी आइडियोलॉजी है। बस इसमें थोड़ा सा चेंज आपको देखने को मिलता है कि पहले लोग हाथों से चीज़ें बनाते थे, प्रोडक्ट जो करते थे, जो प्रोडक्शन होता था वो बाय हैंड होता था, लेकिन अब उनकी जगह थोड़ा मशीनों ने, थोड़ा टेक्नोलॉजी ने जगह लेकर ले ली है। तो वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पर मतलब जो इन्वायरमेंट है क्रिएट करने का किसी भी प्रोडक्ट को, वो थोड़ा चेंज हो चुका है। लेकिन capitalism जो आइडियोलॉजी है वो अभी भी है, थोड़ी लिबरलाइज कर दी गई है। वो पहले भी थी, लेकिन लिबरलाइज का मतलब होता है आप कोई भी व्यापार शुरू करते हो तो आपको ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं है उस व्यापार को स्टार्ट करने की। क्योंकि आज हम देख रहे हैं हमारे आसपास, तो अगर आप थोड़ा सा भी एनालाइज करके देखो तो इंटर एंटरप्रेन्योर कितने स्टार्ट मतलब कितने स्टार्टअप क्रिएट किए जा रहे हैं, कितने एंटरप्रेन्योर, कितने इन्फ्लुएंसर आपको मार्केट में मिलेंगे, है ना। तो आप अगर पढ़ा भी रहे हो तो भी एक इन्फ्लुएंसर हो, ठीक। आप लोगों को कुछ सिखा रहे हो, आपने कुछ सीखा, लोगों को सिखा रहे हो, उसके बदले आप जो भी अपना जो एक अमाउंट है वो हर मंथली या ईयरली वो आप एक इन मतलब कलेक्ट कर रहे हो। तो ये सब कुछ जो है वो थोड़ा सा मॉडर्नाइज कर दिया गया है, लेकिन capitalism आज भी इसी तरीके से चल रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी पुराना विचार है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ capitalism, यानी कि पूंजीवाद की विशेषताओं के बारे में, उसके फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर जो विशेषता है वो तीन टाइप से डिवाइड की गई हैं। पहली है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, यानी कि theory of theory of surplus value. अब इसके अनुसार जो पूंजीपति होती है, कैपिटलिस्ट होते हैं, वो अनिवार्य रूप से यानी कि कंपलसरी तरीके से मजदूरों के श्रम का शोषण करते हैं, ठीक है, और उसी से अपने लाभ की प्राप्ति करता है। अब आप देखना जो भी कैपिटलिस्ट होते हैं, जो मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, वो क्या करते हैं, वो सिर्फ अपने प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं, और जो मजदूर होते हैं वो उनको वो उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, वो उनसे ज़्यादा से ज़्यादा काम लगते हैं। लेते क्या भाई, दस हज़ार रुपये आपने किसी एम्प्लॉय को रखा, अब वहाँ पे आप दस हज़ार का काम थोड़ा ही ना कर रहे हो, आपसे एक लाख का काम लिया जा रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा से तो कम पे में, कम पेमेंट में उनको रखना और ज़्यादा से ज़्यादा काम उनसे लेना, तो यही थ्योरी ऑफ सरप्लस वैल्यू है और यही सारी चीज़ें मतलब चल रही होती है। फिर सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है वस्तु उत्पादन यानी कि कमोडिटी प्रोडक्ट। तो पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत वस्तु उत्पादन यानी कि जो कमोडिटी प्रोडक्ट होता है, जो वस्तुओं का उत्पादन होता है, उस पर बहुत ही ज़्यादा फोर्स दिया जाता है, बहुत ज़्यादा बल दिया जाता है, क्योंकि इसी के माध्यम से पूंजी संग्रह और अभिवृद्धि की जो परिस्थितियां हैं वो पैदा होती हैं। कमोडिटी प्रोडक्ट, अब देखो कोई भी आप छोटे से छोटे स्टार्टअप भी आप तैयार करोगे, आप कोशिश करोगे कि मैंने दो चार लोगों को जितना भी इस स्टार्टअप में अपना रखा है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट को बनाए, ताकि उसकी एक स्थिति पैदा हो, हम उसको मार्केट, एक मार्केट फिर हमें प्रोवाइड कराया जाएगा, फिर उस मार्केट में उस चीज़ों को लॉन्च किया जाएगा, लोग खरीदेंगे, उससे हमारा जो पूंजी होगी उसका संग्रह किया जाएगा, यानी कि एक तरीके से हमें बेनिफिट, एक प्रॉफिट होगा। तो प्रॉफिट के हिसाब से वो सबसे ज़्यादा कमोडिटी प्रोडक्ट पर फोकस करते हैं, सबसे ज़्यादा बल देते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें क्रिएट करो, ज़्यादा से ज़्यादा बनाओ, ठीक है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा खरीदेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग बनाओ, तो इसी के आधार पर चीज़ें चल रही होती। एंड देन थर्ड है मुक्त श्रम यानी कि फ्री फ्री लेबर। तो पूंजीवाद के जो पूंजीवाद जो होती है, जो ये एक capitalism है, इसमें मुक्त श्रम की व्यवस्था है। मुक्त श्रम का मतलब होता है कि पूंजीवाद में जो श्रम है वो इसलिए मुक्त है, वो इसलिए फ्री है, और क्योंकि मजदूर स्वतंत्र रूप से अपने श्रम को कहीं पर भी बेच सकता है। और दास प्रथा में या किसानों को इतनी स्वतंत्रता प्राप्त नहीं थी। अगर हम इससे पहले वाले टाइम में जाएं कि भाई मोनार्की सिस्टम है, ठीक है, तो अगर स्लेवरी सिस्टम है तो वहाँ आप अपनी मर्ज़ी से काम नहीं कर सकते थे, वहाँ आपको काम के लिए भेजा जाता था, आपका मन नहीं लेकिन आपको करने के लिए प्रेशराइज़ किया जा रहा है। तो capitalism में, आज की capitalism में लेबर को पूरी तरीके से फ्री रखा गया है और।
कि उसको जहाँ पर भी काम मिलता है वो काम के लिए जाता है और वो अपने हिसाब से घंटे तय करता है कि मेरे को चार घंटे काम करना है तो उसी के हिसाब से वो पेमेंट दिया जाता है। तो वो अपना श्रम कहीं पर भी, इंडिया में कहीं पर भी वो अपना श्रम बेच सकता है या इंडिया से बाहर भी वो फ्री है काम करने के लिए, ठीक है। उसको कम ज़्यादा मिल रहा है वो उसकी अपनी सेटिस्फैक्शन वाली बात है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा चाहिए तो उसको ज़्यादा करना पड़ेगा, कम चाहिए तो उसको कम करना पड़ेगा, वो उसके लिए फ्री है। तो आप भी अपने आसपास देखो बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर लेबर बहुत सारे ग्रुप में खड़े रहते हैं, तो वहाँ पे वो मतलब लोग आते हैं उनको काम के लिए ले जाते हैं, ठीक है, आठ घंटे के लिए ले जा रहा है, कोई चार घंटे के लिए ले जा रहा है, तो ये फ्री है, फ्री लेबर, ठीक है, फ्री लेबर। तो ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक है वो पूंजीवाद में ही यहाँ पर नज़र आती है। अब यहाँ पर नेक्स्ट हम बात करेंगे एलिमेंट्स ऑफ capitalism यानी कि पूंजीवाद के तत्व। तो सबसे पहला है कैपिटलिस्ट मोनोपोली यानी कि पूंजीवादी वर्चस्व। अब इसमें जो कैपिटलिस्ट मोनोपोली का मतलब ये होता है कि कैपिटलिस्ट जो होता है उसको सिर्फ अपने लाभ से मतलब है, ठीक है, वो अपने लाभ के लिए, वो अपने प्रॉफिट के लिए सबसे ज़्यादा फोकस वो अपने प्रॉफिट पे ही करता है और इस आधार पर वो मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश करता है, चाहे वो फ्री मार्केट की बात करे, चाहे वो मतलब किसी भी प्रोडक्ट को लॉन्च करने की बात करे, प्रोडक्ट को क्रिएट करने की बात करे, किसी भी तरह के जो भी काम होते हैं उन पर सब पे मोनोपोली क्रिएट करने का वो मतलब सोचता है कि अपना मोनोपोली क्रिएट हो। हर कैपिटलिस्ट के माइंड में यही चीज़ें होती है कि मार्केट में सबसे ज़्यादा मेरा प्रोडक्ट लॉन्च हो, लोग मेरे प्रोडक्ट को पसंद करें, चाहे आप कपड़े का व्यापार करते हो, चाहे आप खाने पीने का कोई व्यापार करते हो, जूतों का व्यापार करते हो, आप वॉट किसी का भी आप व्यापार करते हो, आप बिजनेसमैन हो, किसी के भी हो, ठीक है, लेकिन आप यही सोचेंगे कि भाई सबसे ज़्यादा मार्केट में ना मतलब मेरी चीज़ें लोग खरीदें, मेरे बनी जो मेरे ब्रांड की चीज़ें, जो मैंने ब्रांड क्रिएट किया है उससे चीज़ें जो प्रोडक्ट हैं वही चीज़ें खरीदें, तो सबके माइंड में यही चीज़ें होती है। तो ये कैपिटलिस्ट मोनोपोली होता है जो सबसे ज़्यादा माइंड में फिक्स रहता है कि हाँ भाई मतलब यही होना चाहिए, तो यही सारा कंसेप्ट इसमें चलता है। एंड then second है state is a protector of individual interest, यानी कि राज्य व्यक्तिगत हितों का संरक्षक है। सेकंड ये कि राज्य में जो इंडिविजुअल डेवलपमेंट है, जो हर एक व्यक्ति के डेवलपमेंट है, उसकी सुविधाएँ राज्य में ही उसको प्रोवाइड होती है और हर एक व्यक्ति अपनी प्रतिभा, अपने सामर्थ्य, अपने कौशल के अनुसार विकास करने के लिए स्वतंत्र होता है, ठीक है। अगर प्रतियोगिता से विकास की गति तेज होती है, भाई कंपटीशन है तो लोग ज़्यादा डेवलपमेंट करेंगे, अपने ज़्यादा अपनी जो प्राइवेट जो प्रॉपर्टी है उसको ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे, तो यही सारी चीज़ें आप स्टेट के अंदर ही कर पाते हो। तो state is a protector of individual interest, तो वो पूरी तरीके से आपको प्रोटेक्शन देता है। एंड then third है आर्थिक कार्य की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो आर्थिक गतिविधियाँ जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है वो capitalism सिस्टम की सबसे आ, मतलब ये सम, ये समझो कि एक बेस होता है कि capitalism के अकॉर्डिंग व्यक्ति को अपने अनुसार जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसके लिए, उसको करने के लिए वो पूरी तरीके से फ्रीडम उसको मिलती है, पूरी तरीके से वो स्वतंत्रता उसको मिलती है। वो किसी भी स्थान पर जाकर के अपना जो अपना उद्योग है, जो अपनी इंडस्ट्री वो स्टैब्लिश कर सकता है, ठीक है। तो ये होती है freedom of economy activity. And then fourth है धर्म और सदाचार में आस्था, faith and religions and good conduct. तो पूंजीवाद में जो जो capitalism है उसमें धर्म को विशेष मान्यता है और सदाचार पर सबसे ज़्यादा बल दिया जाता है। संपत्ति पर निजी स्वामित्व यानी कि प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी, यानी कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो पूरी तरीके से capitalism का एक आ, मतलब इकाई मानी जाती है, एक बेस माना जाता है। बिना प्राइवेट प्रॉपर्टी के आप किसी भी स्टार्टअप को तैयार कैसे कर सकते हो? आपके पास कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है तो आप कैपिटलिस्ट कैसे क्रिएट करोगे अपने आप को, अपने आप को कैसे बनाओगे कैपिटलिस्ट? तो कैपिटलिस्ट के ज़रूरी है आपकी एक प्राइवेट प्रॉपर्टी होना, प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, ये ज़रूरी होता है। क्योंकि जब आप कहीं से रेंट पे चीज़ें लेते हो तब आप बहुत ज़्यादा प्रेशर में होते हो, ठीक है, कि भाई चलेगी नहीं चले। लेकिन अगर आपकी खुद की कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है तो आप फ्री होते हो, आप एक एक तरीके से आपको इंस्पिरेशन मिलती है कि भाई मेरे पास तो ये प्रॉपर्टी ठीक है, मैं कोई भी स्टार्टअप तैयार कर सकता हूँ या यहाँ पे कोई भी इंडस्ट्री अपना क्रिएट कर सकते हैं। तो वहाँ से उसको बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलती है, उसको मोटिवेशन मिलता है, क्योंकि वहाँ पर व्यक्ति ना अपनी प्रॉपर्टी का खुद ही मतलब अपना स्वामी होता है, उसकी खुद की प्रॉपर्टी होती है, वो किस तरीके से उसको यूज़ कर रहा है वो उसके लिए बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। रेंट पे ली गई प्रॉपर्टी पे आप इतना कुछ नहीं होता। रेंट पे आप किसी भी चीज़ को उठाओगे, आपने प्रॉपर्टी ली रेंट पे, अब रेंट के साथ साथ कुछ रिस्ट्रिक्शन भी है, कुछ नियम भी है, उनको आप फॉलो करोगे तो चारों तरफ से आप घिर जाओगे। तो आपकी private property is a must for capitalism. इसके बाद नेक्स्ट है वर्गीय सामाजिक संरचना यानी क्लास सोशल स्ट्रक्चर। तो पूंजीवादी व्यवस्था में सामाजिक संरचना के दो आधार इन्होंने बताए हैं, एक संपन्न वर्ग और एक विपन्न वर्ग, ठीक है। तो संपन्न वर्ग वो होता है जो सेवा योजकों का होता है, ठीक है, जो एक तरीके से सेवा प्रोवाइड कराते हैं, सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। और जो विपन्न वर्ग होता है वो श्रमिकों का होता है, जो सेवा जो सर्विसेज दी जा रही है वो सर्विसेज लेने के लेने वाला जो वर्ग होता है, ठीक है। एक तो सर्विसेज प्रोवाइड करा रहा है, एक उसको कंज्यूम कर रहा है, तो ये इस तरीके से होता है, ठीक है। तो ये जो सोशल स्ट्रक्चर है ये भी डिवाइडेशन है, मतलब भाई सारे तो आपको सर्विसेज देने वाले नहीं होंगे ना, अगर सारे ही सर्विसेज देने वाले बन गए तो फिर उस पर काम कौन करेगा। तो जो सोशल है उसको पूरी तरीके से दो जो टाइप्स में उस पूरे स्ट्रक्चर को डिवाइड किया गया है कि एक जो सर्विसेज देंगे और दूसरे उस सर्विसेज को कंज्यूम करेंगे, यानी कि श्रमिक वर्ग, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉर्म्स ऑफ capitalism यानी कि पूंजीवाद के रूप। अब पूंजीवाद कितने टाइप्स के होते हैं, जैसे सबसे फर्स्ट पॉइंट है प्योर एंड एंटरप्राइज capitalism यानी कि शुद्ध और जोखिमपूर्ण पूंजीवाद। दूसरा है सोशल capitalism यानी कि सामाजिक पूंजीवाद। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं pure and enterprise of capitalism, तो ये इसका जो मूल आग्रह है, मतलब इसका अगर मेन इसकी मीनिंग्स की बात करें तो बाजार में खुली प्रतियोगिता चलती है, क्योंकि बाजार की जो आत्मव्यवस्थित यंत्र की तरह होते हैं, जिसमें एडम स्मिथ ने अदृश्य हाथ की संज्ञा दी है। अब एडम स्मिथ में आप capitalism में एडम स्मिथ को पढ़ोगे तो उन्होंने उसे अदृश्य हाथ की संज्ञा दी है कि अगर भाई ओपन मार्केट होगी तो मार्केट में कंपटीशन भी ज़बरदस्त होगा, अगर कंपटीशन होगा तो वहाँ पर रिस्क भी होगा, क्योंकि कंपटीशन में जो मेहनत करता है, मतलब मेहनत तो देखो सभी करते हैं कंपटीशन में, सबसे डेवलप डेवलप के लिए, अपने खुद को आगे बढ़ाने के लिए सब मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उसमें रिस्क भी तो होता है ना। जब आप कंपटीशन की तैयारी करते हो तो एक रिस्क हमेशा होता है कि यार होगा कि नहीं होगा, तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी। ऐसा भी एक पूंजीवाद है। दूसरा एक सामाजिक पूंजीवाद यानी कि सोशल capitalism. अब यहाँ पे ये जो नमूना है जर्मनी, फ्रांस, स्वीडन जैसे देशों में, देशों से ये डेवलप होता है, ठीक है। इसका आग्रह किया जाता है कि राज्य लघु उद्योगों की रक्षा करे और देश के भीतर जो विदेशी प्रतियोगिता है उनको अनुमति न दे। देखिए सामाजिक पूंजीवाद है कि अपनी सोसाइटी को एक तरीके से सिक्योर करना बाहर के कंपटीशन से, ठीक है कि ठीक है हम तुम्हें एक छोटे छोटे जो स्टार्टअप है उनके लिए फ्री करते हैं, आप अपने हिसाब से अपनी मार्केट क्रिएट करो और अपना जो उद्योग है, जो अपना इंडस्ट्री है, जो स्टार्टअप है वो रेडी करो। लेकिन उसमें जो स्टेट होता है वो आपको सिक्योर करता है बाहर की जो इंटरनेशनल लेवल की जो मार्केटिंग होती है, इंटरनेशनल लेवल की जो बिजनेस होती है, जो स्टार्टअप होते हैं, उनके कॉम्पिटिशन से आपको बचा करके रखता है, ठीक है। ये एक तरीके से सामाजिक पूंजीवाद है। फिर दूसरा है सामूहिक पूंजीवाद यानी कि कलेक्टिव capitalism. इसका नमूना यानी कि इसके जो सैंपल मिलते हैं वो जापान से निकले हैं, जिसका एशिया को, एशिया के कुछ देशों में जैसे Malaysia, Singapore, South Korea, Taiwan, Indonesia आदि में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इसमें क्या होता है कि ये एक ऐसी capitalism है, एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ पर मजदूर कभी भी हड़ताल पर नहीं जाता है, क्योंकि उद्योग व राज्य दोनों उनके हितों की रक्षा करते हैं। वहाँ पर हर एक मजदूर, हर एक एम्प्लॉय का, एम्प्लॉय के राइट्स का, उसके फ्रीडम का, उसके फीलिंग्स का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखा जाता है बाय स्टेट और बाय कैपिटलिस्ट। तो ये होता है कि कलेक्टिव capitalism, सब कुछ सब मिलकर के capitalism को क्रिएट करते हैं, है ना। सो मेक श्योर आज का वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी हद तक क्लियर आउट हो चुका होगा। जो भी कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पर डिस्कस किए आई होप सो वो आपके क्लियर आउट होंगे। लेकिन फिर भी अगर किसी भी कॉन्सेप्ट, किसी भी टॉपिक को लेकर के आपको कुछ भी कन्फ्यूजन है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं। भाई वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर ज़रूर कर देना। और अगर पहली बार अटेंड कर रहे हो या अटेंड पहले से कर रहे हो लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe, bell icon को प्रेस जरूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे, ठीक है। सोशल मीडिया हैंडल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में किसी भी, किसी की भी वीडियो देखो नीचे डिस्क्रिप्शन को चेक ज़रूर करते रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर important link, important social media handles आपको मिलते हैं जिससे आप, अ, सीधे हमसे कनेक्ट हो पाते हैं और आप अपना जो क्वेश्चन है वो हमसे सीधे भेज पाते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।